आपको पढ़ना कैसे है, आपको तैयारी कैसी करनी है, आपको कौन सी बुक पढ़नी है। मैंने खुद उनको पर्सनली कॉल करके कहा कि हमें हरियाणा के बच्चों को के लिए भी गाइडेंस बैच लेना चाहिए और हरियाणा के इतिहास में पहली बार ये गाइडेंस बैच है आ रहा है। हरियाणा पुलिस में भी ये पहले सिलेक्टेड थे, अभी है ना डी ट्रिपल एस बी में दिल्ली जॉब करते हैं। नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, लहरों को खामोश देखकर ये मत समझना कि समुंदर में अब रवानी नहीं है, जब भी उठेंगे तूफान बनकर उठेंगे, बस अभी उठने की ठानी नहीं है। नमस्कार प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पे। और प्यारे बच्चों, हरियाणा पुलिस के फॉर्म की जो लास्ट तारीख है वो नजदीक आ चुकी है। लास्ट तारीख का इंतजार मत कीजिए, फॉर्म में डाल दीजिए। आज हम बात करेंगे कि हरियाणा पुलिस का एग्जाम कब होगा, कितने टाइम में होगा और कैसे हम इस एग्जाम को चुटकियों में क्रैक कर पाएंगे। आप हरियाणा पुलिस में जितने भी बच्चे लगे हुए हैं ना, चाहे मेरी बहनें लगी हुई है पिछली भर्ती में, चाहे भाई लगे हुए हैं, उनसे एक बार पूछ लेना प्रदीप सर कैसा पढ़ाते हैं, वो आपको बता देंगे। ठीक है, तो एग्जाम डेट है ना, एग्जाम की मान के चलो कम से कम है जून में आपका एग्जाम होगा। तो मार्च के बाद अप्रैल, मई, जून, अभी 18 मान के चलो कम से कम आपके पास 3 महीने का टाइम है, यानी 90 दिन है। 90 दिन आप हमें दे दीजिए और आपका सिलेक्शन है। परमात्मा की दया से हम इतनी कोशिश करेंगे, जितने एफर्ट्स हमने किए उतने आपने कर दिए तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। कट ऑफ है ना, जिसके भी ना इसमें फिजिकल का भी प्रोसेस रहेगा। पहले इसका ना, अगर मैं फिजिकल की डेट की बात करूं तो अप्रैल में बताया जा रहा है, अप्रैल के लास्ट में, अप्रैल में नहीं हुआ तो 101% है। मई में इसका पीएसटी और पीएमटी पहले होगा, आपको पता है पीएसटी और पीएमटी इसका पहले होगा। इस बार 94.5 नंबर का पेपर होगा। एनसीसी के 3 और 2.5 सोशियो इकोनॉमिक के बताए जा रहे हैं, 5.5 मार्क्स है वो बाद में जुड़ेंगे। तो कट ऑफ है ना, क्योंकि फिजिकल का प्रोसेस है, फिजिकल और कट ऑफ है ना, जिसके भी है ना, जो कट ऑफ से लगभग 10 एक मार्क्स फालतू है, हो सकता है 7-8 वाले का भी अभी एससी की कट ऑफ 40 है तो मान के चलो 47-48 वाले का भी आ सकता है। यानी जिसके भी कट ऑफ से 10 नंबर दिल्ली पुलिस में ना कट ऑफ मतलब जिसका भी फिजिकल क्लियर हुआ 10% बच्चों का हुआ, सभी का सिलेक्शन हो गया। तो इसमें थोड़ा सा दिक्कत आती है, लड़कियों को भी दिक्कत आती है। तो जिसके भी कट ऑफ से जनरल में कट ऑफ 50 है तो 60 के आसपास है ना, तो वो सभी फॉर्म में मतलब उनका 4 गुना में नंबर आ सकता है। तो ये एग्जाम डेट की बताई। अब तैयारी कैसे करनी है, आज पहली बार है ना, हमने एक मेरा छोटा भाई था saurabh yadav, उनका चैनल कभी विजिट करना, Mentor 365 बहुत अच्छा गाइडेंस बैच चलाते हैं। और अभी दिल्ली पुलिस में से ना कितनी वैकेंसी आती, अकेले एक छोटे से मतलब भाई ने अकेले साढ़े तीन सौ प्लस उस दिल्ली पुलिस में सिलेक्शन दिए। मैंने खुद उनको पर्सनली कॉल करके कहा कि हमें हरियाणा के बच्चों को के लिए भी गाइडेंस बैच लेना चाहिए, तो वो खुद जॉब में है। तो ये प्यारे बच्चों ये गाइडेंस बैच रहेगा और हरियाणा के इतिहास में पहली बार ये गाइडेंस बैच है आ रहा है। ये बैच है ना 18 मार्च से शुरू हो जाएगा और अब जब भी वीडियो देखोगे तो इस गाइडेंस बैच में एनरोल कर सकते हो। इसकी फीस मात्र पाँच सौ निन्यानवे रुपए इसकी फीस रहेगी। स्क्रीन पर एक नंबर तो दिया हुआ है चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven, एक सौरभ सर का नंबर है, तो उस पर दोनों पर आप कॉल करके ना इंक्वायरी ले सकते हो। और ये सौरभ सर है ना, इनका ये खुद क्या है सिलेक्शन के लिए जाने जाते हैं। मैं इनका ना बताता हूँ छोटे भाई का सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट है इन्होंने खुद कितने एग्जाम क्लियर किए हैं। ये तो एक छोटी सी फेयर लिस्ट है। SSC CPO Delhi police SI selected 2018 है, एसएससी सीपीओ 2020 एयर 79 है, ऑल इंडिया रैंक है। D triple S B TGT maths AIR 45 है, D triple S B TGT science selected है, एफ कैट 3 बार क्लियर है। और ये भी देखो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में 2020 में 84 और अभी कम से कम 5-7 एग्जाम और 20 प्लस एग्जाम क्वालिफाई कर सक चुके हैं। सीएचएसएल में जो मैथ्स और रीजनिंग में 100/100 है, फिर 2019 वाले में भी 100/100 है। C TET, PRT, TGT, STET, maths, TGT और अभी एसएससी सिलेक्शन 7 पोस्टों पे ले चुके हैं। हरियाणा पुलिस में भी ये पहले सिलेक्टेड थे, अभी है ना डी ट्रिपल एस बी में दिल्ली जॉब करते हैं। तो इनकी गाइडेंस में ना एक बच्चों आपको प्रॉपर गाइडेंस बैच मिलेगा। इसमें क्या होगा, जैसे ही हरियाणा पुलिस में सपोज करो हरियाणा जीके की है, उसमें तो आपको वीडियो एक्सेस मेरी वीडियो मिल जाएगी, आईपीसी सीआरपीसी है उसमें भी वीडियो मिल जाएगी, और आपका एग्रीकल्चर एनिमल हस्बेंड्री उसकी भी वीडियो लिंक मिल जाएगी। बाकी है ना पूरा का पूरा बैच है ना ये गाइडेंस बैच रहेगा कि आपको इंग्लिश कहाँ से करनी है, आपको मैथ्स कहाँ से करना है, आपको रीजनिंग कहाँ से करनी है। डेली सुबह आपके पास टारगेट हो जाएंगे। और जो लाइब्रेरी में बच्चे बैठे हैं ना उनको पता नहीं होता कि क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, उन सभी के लिए ये गाइडेंस बेंच है ना रामबाण होने वाला है। और इसमें से ना गारंटी के साथ है ना, अगर आप है ना लाइब्रेरी में 8 से ये आपकी सीटिंग है ना कम से कम 8 घंटे ये बैच है बना देगा। डेली सुबह उठते ही आपके पास टारगेट आएगा कि आपको आज हरियाणा जीके में ये पढ़ना है, मैथ्स में ये पढ़ना है, रीजनिंग में ये पढ़ना है, और आपको शाम को ना फीडबैक होगा उसका। अगर इस टारगेट को आपने फॉलो कर लिया ना, 101% आपका सिलेक्शन है हो जाएगा। बस जितनी मेहनत हम करेंगे, हमारी टीम करेगी, उतनी मेहनत आपको करनी होगी। और पुलिस में सिलेक्शन आपने देख रखे होंगे, पूरे मधुबन में जाकर आप देख लेना, ये तो कुछ झलकियां है, पूरा का पूरा मधुबन अपने छोटे भाइयों से भरा पड़ा है। तो ये बैच है ना, ये आपका पूरा प्रॉपर गाइडेंस बैच रहेगा। ये वैसे जैसे हरियाणा पुलिस का और बैच है ना, धुरीना ऐप पर चल रहा है, ये प्रॉपर प्योर गाइडेंस बैच रहेगा। इसमें केवल है ना आपके डाउट सेशन भी होंगे, आपको पढ़ना कैसे है, आपको तैयारी कैसी करनी है, आपको कौन सी बुक पढ़नी है, कौन से सारे के सारे बुक रेफरेंस बताई जाएगी। आज इंग्लिश में ये वोकेब करनी है, आज मैथ का ये परसेंटेज का टॉपिक करना है, उसके बाद उसको ना जो भी आपके डाउट सेशन है वो सारे के सारे होंगे। तो मात्र पांच सौ निन्यानवे रुपए फीस रखी गई है। और ये सौरभ सर है ना, ये सिलेक्शन के लिए जाने जाते हैं, एसएससी के बहुत ज्यादा इन्होंने गाइडेंस बैच सफलतापूर्वक है रन की है। तो मैंने छोटे भाई से रिक्वेस्ट की पर्सनली कि आपने बाईस एग्जाम निकाले हैं, हमारे हरियाणा के बच्चों के लिए भी एक बैच लेकर आई है। और अब है ना ये गाइडेंस बैच कैसे चलेगा, इसमें क्या होगा, खुद आप सौरभ सर की बात को सुनिए। और ये बैच है ना, मैं इतने आप अगर मेरे पर विश्वास करते हो ना, सभी बच्चे चाहे बिगिनर हो ना, वो भी आज से ले सकता है। हाँ ये है कि ये नब्बे दिन का बैच रहेगा और इसकी वैलिडिटी एक साल तक रहेगी। एक साल तक आपका अभी हरियाणा पुलिस में तो आप सिलेक्शन ले ही जाओगे नब्बे दिन में, और फिर भी एक साल तक जो नहीं ले पाया, बिगिनर है ना, उसको भी नब्बे दिन में एक ऐसा टारगेट हो जाएगा कि साथ साथ चाहे कोचिंग करना, लेकिन ना ये बिगिनर के लिए भी उतना हेल्पफुल रहेगा। कम से कम आठ घंटे की सीटिंग लाइब्रेरी वाले बच्चों के लिए तो ये रामबाण रहने वाला है। बिगिनर सीख पाएगा कि पढ़ना कैसे है, क्या पढ़ना है। हम पढ़ने तो बैठ जाते हैं दस दस बारह बारह घंटे, लेकिन हमें पता नहीं है पढ़ना क्या है। अब सौरभ सर खुद बताएंगे कि ये बैच किस हिसाब से चलेगा। आगे सौरभ सर को सुनिए, बहुत अच्छा छोटे भाई है और ये मतलब बहुत इन्होंने इतने सिलेक्शन दिए है कि आप सोच भी नहीं सकते इतनी कम उम्र में। तो हम और सौरभ सर मिलकर हरियाणा पुलिस का ये गाइडेंस बैच शुरू कर रहे हैं। सौरभ सर को आगे सुनिए। धन्यवाद।
Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज बेटा जो बच्चे इस वीडियो को हो सकता है application में देख रहे हो, YouTube प्लेटफॉर्म पे देख रहे हो, धुरीना application पे देख रहे हो, Mentor 365 YouTube चैनल पे देख रहे हो, आप सभी के लिए नया गाइडेंस बैच आ रहा है धुरीना application के अंदर, हरियाणा पुलिस गाइडेंस बैच। डिटेल में समझ लो क्या क्या इस गाइडेंस बैच के अंदर रहेगा, क्या इसके फायदे हैं, क्योंकि जब मैं एज ए स्टूडेंट था ना, 2017 में तैयारी स्टार्ट करी, कोई बताने वाला नहीं था कि भाई तैयारी कैसे करनी है। एक साल ये पता करने में निकल गया कोचिंग कहां से करे, डेढ़ साल ये पता करने में निकल गया कोचिंग कर ली अब क्या करें, बुक्स कहां से पढ़े, पता नहीं कितने सारे डाउट्स, एक एक चीज से स्ट्रगल करा। 17 से 19 आ गया, ढाई साल निकल गए तैयारी करते करते, तब जाके पता चला अगर हमें कोई स्टार्टिंग से पहले दिन से बता देता कि भाई ये बुक पढ़ ले, इस टीचर से पढ़ ले, सिलेक्शन कंफर्म है, डेली ये टारगेट फॉलो कर ले, तो शायद आज हम कहीं और होते। लेकिन देखो भाई, अपनी मेहनत से ही सीखता है। किसी ने कहा है अगर अपने तजुर्बे करते जाओगे तो जिंदगी छोटी पड़ जाएगी और दूसरों के तजुर्बे से सीखोगे तो बहुत आगे निकलते चले जाओगे। तो भाई इसलिए धुरीना application पे आ रहा है पहली बार हरियाणा पुलिस का गाइडेंस बैच। पहली बात, ये कोई कोचिंग बैच नहीं है। बार बार कोचिंग करके परेशान हूं, एक दो नंबर से सिलेक्शन रह जाता है, डेली समझ नहीं आता क्या करूं क्या ना करूं, बहुत सारी दिक्कतें हैं। तो इस बैच से आप जुड़ सकते हैं। इस बैच का लाने का उद्देश्य क्या था? सबसे पहला, कुछ बातें मैं मेरे बारे में बता दूं, क्योंकि आप मुझे शायद हो सकता है इस प्लेटफॉर्म पे पहली बार देख रहे हो, या काफी सारे बच्चे जुड़े हो सकते हैं Mentor 365 प्लेटफॉर्म से भी। भाई 18 प्लस कंपिटिटिव एग्जाम्स है। ये जो पोस्टर आप देख रहे हैं तो और भी पहले का है, इसके बाद डी ट्रिपल एस बी में और भी काफी सारे सिलेक्शंस हुए हैं, आई बी ए सी आई ओ में भी है, और भी काफी सारी चीजें हैं। तो भाई 18 प्लस एग्जाम क्रैक करना, एक गांव के बच्चा जो बिल्कुल गांव देहात से उठ के गया, जब मुखर्जी नगर में पहुंचा उसको समझ में नहीं आया इंग्लिश पढ़नी कैसे है, उसको पता ही नहीं था कैसे जीएस को करना है, कैसे क्या चीज है, बस एक मैथ थोड़ा ठीक था और उठ के चले गए। लेकिन मेहनत करी, हौसला नहीं छोड़ा और सिलेक्शन लेते चले गए 18 प्लस। लेकिन सिलेक्शन आपको भी इतने ही लेने हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि आपका टाइम ड्यूरेशन कम हो। जो ढाई साल हमें पता करने में लग गए क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्यों पढ़ना है, इंग्लिश में क्लोज टेस्ट वीक है तो क्या करें, पीक्यूआरएस कमजोर है तो क्या करें, कैसे इंग्लिश की वोकैब इंप्रूव होगी, पहले ग्रामर करनी होती है, न्यूज़पेपर पढ़ना होता है, मैथ वीक है तो क्या करें, अर्थमेटिक एडवांस में क्या डिफरेंस है, हरियाणा वाले बच्चों के लिए एनिमल हस्बेंड्री आती है, हरियाणा पुलिस के पेपर में कितनी सारी चीजें हैं, 10-12 सब्जेक्ट मैनेज कैसे करना है, एनिमल हस्बेंड्री को कैसे मैनेज करना है, आईपीसी सीआरपीसी पूछी जाती हैं, बहुत सारे हरियाणा जीके से आपके कुछ क्वेश्चन आते हैं, रीजनिंग से आते हैं, हिंदी से आते हैं, जीके से आते हैं। जीके में भी मैं बात करूं तो history, polity, geography, political science, current affair, static GK, biology, physics, chemistry, जिसको अलग से साइंस का नाम देती है, सिलेबस देखोगे तो एचएसएससी उसको अलग से साइंस बोलती है, और इसके बावजूद भी फिक्स नहीं है पैटर्न क्या पूछेगी। तो इतने सारी अनसर्टेनिटी के बीच में जहां पे पता ही नहीं है पढ़ना क्या है, हम आपके लिए लेके आए हैं गाइडेंस बैच। देखो दो फायदे हैं इसके। आपको पता है हरियाणा जीके में बिल्कुल माहिर है gk by pardeep sir, Haryana के बैचेज के लिए उनकी टीम जबरदस्त जानी जाती है।
क्योंकि देखो उनको बिल्कुल सटीक नॉलेज है इस फील्ड की। शायद आप लोग या मैं भी मैं कहूं, जब हम ग्यारहवीं बारहवीं क्लास करके निकले होंगे तब से ये पढ़ा रहे हैं, हरियाणा के बच्चों को सिलेक्शन दिला रहे हैं, तो उनको बिल्कुल सटीक नॉलेज है। कुछ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की मेरी नॉलेज एड ऑन हो जाएगी, दोनों चीजें एड ऑन होके आपको इतने जबरदस्त तरीके से टारगेट और गाइडेंस मिलेगी इस बैच में कि आप खुद देखोगे कि यार सिलेक्शन लेने का क्या जरिया है। ठीक है, देखो क्या कुछ रहेगा मैं एक बार डिटेल में बता देता हूं। पहली मैं शुरुआत करूं तो आपको 90 डेज तक डेली टारगेट्स मिलेंगे। 90 डेज तक डेली टारगेट्स मिलेंगे। क्या फायदा होता है इनका भाई? पिचानवे क्वेश्चन आ रहे हैं, अगर मान लो 70 क्वेश्चन भी फिक्स हैं और इन 70 में से हमने 65 सही कर दिए और जो 20-25 क्वेश्चन फिक्स नहीं आ रहे, मतलब कहीं से कुछ भी पूछा जा रहा है, उनमें जो सब तुक्के मारेंगे हम भी मारेंगे, लेकिन ये जो 65 क्वेश्चन का फासला है ये हमें आगे लेके जाएगा। समझ में आ रही है मेरे भाई? तो भाई 90 दिन के आपको डेली टारगेट मिलेंगे। दूसरा आपको 10 से 15 गाइडेंस सेशंस मिलेंगे जिसके अंदर मैं आपको प्रॉपर तरीके से गाइड करूंगा, बिगनर से गवर्नमेंट जॉब तक का आपका सफर कैसा रहता है, कैसे बेसिक्स देखो हमेशा सेम रहते हैं, बेसिक नहीं बदलते किसी भी चीज में। सिलेक्शन क्यों लिया जाता है, कैसे लिया जाता है, कुछ बच्चे हर एग्जाम को क्रैक कर रहे होते हैं, वो क्या कुछ अलग स्पेशल करते हैं जिस वजह से वो सिलेक्शन ले जाते हैं, ये हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर। तीसरी चीज, 8 से 10 घंटे की कंटिन्यूटी की गारंटी है, और ये गारंटी इस वजह से नहीं है कि भाई नहीं, 5000 प्लस बच्चों को गाइड कर चुका हूं, जिसमें से आप लगभग ये मान के चले कि 10% से ऊपर ऊपर सिलेक्शन रेशियो रहा है, और बाद में भी बच्चे सेलेक्ट होते हैं, लेकिन 90% बच्चों ने कहा है कि हाँ जी सर, कंटिन्यूटी 8-10 घंटे की बन गई, हमें पता लग गया कि सिलेक्शन लेना कैसे है, अब पढ़ना मेहनत करना हमारे हाथ में है, अब हमसे मेहनत नहीं होती तो हमारी गलती, लेकिन आपने रास्ता दिखा दिया, वो सबसे बड़ी बात है। चौथी चीज जो आपके साथ होती है, 8-10 घंटे की कंटिन्यूटी ठीक है, बार बार भटक जाते हैं कि यार ये बुक पढ़ूं, ये बुक पढ़ूं, ये, लेकिन आप तो एज ए बच्चे अगर तीनों बुक पढ़ने जाएंगे एक साल का समय निकल जाएगा। हम एज ए टीचर, क्योंकि मैंने खुद भी इतनी सारी बुक्स पढ़ी है, आप बुक का नाम बताएं, हरियाणा की हो, एसएससी की हो, कोई मर्जी बुक हो, आप बुक का नाम बताएं, मैं आपको बिल्कुल डिटेल में बता सकता हूं इस बुक में कहां कमी है, कहां इसमें बढ़िया चीजें हैं। तो ये सारी चीजें हम, क्योंकि हम लगातार इन पे काम करते हैं, बुक्स पे पढ़ते रहते, तो मैं आपको best content, best book list इसके अंदर बताने वाला हूं, जिससे आपकी बेस्ट आउटपुट आए।
ठीक है, तो बैक, बेस्ट बुक लिस्ट आपको देखने को मिलेगी, है ना। उसके बाद पांचवें नंबर की मैं बात करूं तो बुक लिस्ट के बाद आती है जो सबसे बड़ी समस्या होती है वो है टाइम टेबल। इसे टाइम मैनेज कैसे करें? पढ़ना तो दिन में नौ घंटे है, तीन घंटा जीके पढ़ लिया, दो घंटा इंग्लिश पढ़ लिया, तीन घंटा मैथ गए, ये तो आठ घंटे गए। अब क्या करूं, मैनेजमेंट कैसे करूं, एनिमल हस्बेंड्री कहां से पढ़ूं, कोई सोर्स ही नहीं मिल रहा, कहां से सीआरपीसी आईपीसी पढ़ूं, कहां से जो ये पंचायती राज के क्वेश्चन आते हैं ये कंप्लीट करूं, काफी सारी हरियाणा की करंट कहां से करूं, तो वो सारी चीजें यहां पे आपको आपके अपने favourite teacher GK by Pardeep sir से, ये समझ लो जो महारत हासिल है हरियाणा में जिनको इसकी, हरियाणा के क्या क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे gk by pardeep sir से आपको पता है, ज्यादा नब्ज किसी ने नहीं पकड़ रखी। तो वो सारी वीडियोस का एसेस आपको मिलेगा इसी बैच के अंदर gk by pardeep sir के द्वारा। सारी वीडियोस का मतलब ये नहीं मैथ इंग्लिश जीके साइंस नहीं बेटा, ये गाइडेंस बैच है। यहां आपको जो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स हैं जैसे एनिमल हस्बेंड्री हो गई, सीआरपीसी आईपीसी हो गई, और भी काफी सारी हैं, जो भी एक्स्ट्रा शॉर्ट टर्म सब्जेक्ट्स हैं उनकी यहां पे आपको वीडियो एसेस मिल जाएगा, जिसका कंटेंट मिलना थोड़ा मुश्किल होता है। छठा क्वेश्चन हमारे पास आता है, सर मैं बिगिनर हूं तो क्या ये बैच ले सकता हूं? भाई बिगिनर को तो स्टार्टिंग में पक्का लेना चाहिए। स्टार्टिंग में ही पता लग गया पढ़ना कैसे है, फिर अपनी कोचिंग पूरी करी और फिर नब्बे दिन के टारगेट पूरे करे और जबरदस्त आउटपुट आपको देखने को मिलेगा। देखो आपने नाइंटी डेज ये hard challenge, seventy five day hard challenge सुना है? हम ये तो शायद अभी फेमस हुआ है छह महीने से, हम तो पिछले चार साल से नाइंटी डे हार्ड चैलेंज कर रहे हैं और उसी का नतीजा है इतने सारे सिलेक्शंस। तो उस आउटपुट के आधार पर हमने टारगेट्स को बिल्कुल फिक्स कर दिया है, जिसकी वजह से वो beginner as well as advance बच्चे को भी हेल्प करते हैं। बिगिनर और एडवांस बच्चे दोनों को हेल्प करते हैं। दूसरी बात आपके दिमाग में डाउट क्या आता है कि सर मेरा टारगेट दो दिन में पूरा होता है एक दिन का। हो सकता है क्योंकि आप बिगिनर बच्चे हो, बेसिक आपका कमजोर हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप दो दिन लेके टारगेट पूरा करें, थोड़ा स्लो चलेंगे लेकिन आउटपुट आपकी जबरदस्त आएगी। हरियाणा में एक सबसे बड़ी दिक्कत क्या आती है, बच्चों को पता ही नहीं है मॉक टेस्ट भी कोई चीज होती है, उससे भी कुछ इंप्रूवमेंट होती है। सेक्शनल मॉक लगाने होते हैं, टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट लगाने होते हैं। बस उनको एक चीज पता है, कोचिंग कर लेंगे भाई। कोचिंग कहां कर लोगे, चले जाएंगे किसी सेंटर में। सेंटर में कौन पढ़ाता है जी, फलाना टीचर पढ़ाता है। वो क्या करता है जी, वो भी खुद ही एग्जाम दे के हमारे साथ ग्रुप डी का पेपर दे के आया था, नहीं हुआ उसका। अब क्या जी, हमें मैथ पढ़ाता है, कहीं उद्धार नहीं होगा।
जिसने खुद एग्जाम ना निकाला हो, हो सकता है वो किसी सब्जेक्ट का बेस्ट टीचर बन जाए, लेकिन मुझे पता है हकीकत हरियाणा की 99% कोचिंग्स की जो चलती हैं वो सिर्फ एक उम्मीद पे चलती हैं कि हरियाणा की एक भर्ती आएगी, दुनिया भर की भीड़ आएगी 12वीं क्लास की, ना उनको सिलेक्शन लेने से मतलब, ना हमें सिलेक्शन लेने सिलेक्शन देने से मतलब, हमें सिर्फ उनसे फीस लेनी है और फिर अपना शटर डाउन करना है। जब दोबारा भर्ती आएगी फिर शटर उठा देंगे। ये काम हरियाणा में होता है। लेकिन जब से धुरीना प्लेटफॉर्म आया है, हरियाणा में जबरदस्त तरीके से ए वन कोचिंग ऑनलाइन आपको घर बैठे मिल रही है। उस कोचिंग के साथ साथ जब ये गाइडेंस जुड़ेगी तो सिलेक्शंस निकलने 100% है। समझ में आ रही है बात? देखो, कॉन्फिडेंस टाइम के साथ आता है। जिस दिन आपके 5 गवर्नमेंट जॉब लगेंगे आपको भी कॉन्फिडेंस आएगा, और जब आप 10 बच्चों को तैयारी कराओगे उनमें से 2 का सिलेक्शन होगा, आपको भी कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ जो मैं कर रहा हूं सही कर रहा हूं। इसी वजह से मैं इतने कॉन्फिडेंस से कह रहा हूं भाई 600 रुपए कोई ज्यादा फीस नहीं होती, एक साल की आपको वैलिडिटी मिलेगी, पर इस बैच को चूकना मत, सीधी बात है। दूसरा, अगर कोई भी डाउट आता है तो हमारी टीम के पास आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो इस नंबर पे अगर कोई भी डाउट आता है तो आप कॉल कर सकते हैं। एक चीज और मैं ऐड कर देता हूं, 18 तारीख मंडे से आपका बैच स्टार्ट हो जाएगा। पहले दिन के टारगेट आपको मिल जाएंगे, उससे पहले 2-3 गाइडेंस वीडियोज भी आपको मिल चुकी होंगी, कैसे पढ़ना है, कैसे सब्जेक्ट टाइम मैनेज करना है, सारी चीजें आपको मिल चुकी होंगी। तो इस बात को दिमाग में बिठा लेना कि 18 मार्च से साथ आ जाना। हो सकता है कोई भाई इस वीडियो को बाद में देख रहा हो 18 मार्च के बाद, तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप लेट नहीं है। डे वन से लग जाना, कभी भी आप इस बैच से जुड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आउटपुट बेस्ट निकाल के बैच आपको देगा, ठीक है। तो जो भी इस बैच से जुड़ना चाहे जुड़ सकता है, मोस्ट वेलकम है धुरीना application में। Thank you, bye bye, take care, जय हिंद।